Hello friends, aaj ki is video में हम बात करेंगे कि किस तरह से इन्वायरमेंट का मुद्दा एक ग्लोबल इशू बन गया है। इसके अलावा क्लाइमेट चेंज को लेकर जो भी डिबेट है, जो भी बहस है, वाद विवाद है, उनकी भी आज हम बात करेंगे। इसके साथ ही पर्यावरण को बचाने के लिए, इन्वायरमेंट को बचाने के लिए जो भी इंटरनेशनल इन्वायरमेंटल एग्रीमेंट्स हुए हैं उनकी भी बात करेंगे। तो प्लीज़ वीडियो में एंड तक बने रहें, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो सबसे पहले बात करते हैं एक बैकग्राउंड की। तो जैसा कि हम जानते हैं कि पर्यावरण का जो नुकसान है वो कई सदियों से होता चला आ रहा था। कॉलोनियलिज्म के टाइम पर, इंपीरियलिज्म के टाइम पर, उपनिवेशवाद और साम्राज्यवाद के दौरान बड़े लेवल पर पर्यावरण को नुकसान पहुंचाया गया। इसके अलावा जब यूरोप में औद्योगिक क्रांति हुई तो उस समय भी पर्यावरण को बहुत ही ज़्यादा नुकसान पहुंचाया जा रहा था। बट इसके बाद जब हम देखते हैं वर्ल्ड वॉर टू वगैरह होती है, तब भी बहुत ही ज़्यादा जब एटम बम वगैरह सामने आ जाते हैं तो पर्यावरण को बहुत ही नुकसान पहुंचता है। बट इस समय तक किसी भी सरकार ने, किसी भी देश ने इन्वायरमेंट पर इतना ध्यान नहीं दिया या वर्ल्ड ने कभी इस पे इतना ध्यान नहीं दिया। इसी बीच 1962 में, उन्नीस सौ बासठ में रेचल कार्सन, जो कि एक वुमेन इन्वायरमेंटलिस्ट थी, उनके द्वारा एक साइलेंट स्प्रिंग नाम की एक बुक लिखी गई, जिसने पूरे विश्व के बड़े-बड़े लोगों का, नीति निर्माताओं का, पॉलिसी मेकर्स का, मीडिया का, जनता का, कई सरकारों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित किया। उन्होंने इस बुक में लिखा कि किस तरह से ह्यूमन एक्टिविटीज़ से इन्वायरमेंट पर कितना खतरनाक प्रभाव पड़ रहा है, इन्वायरमेंट का किस तरह से नुकसान हो रहा है। तो इन सभी बातों ने पूरी दुनिया का ध्यान इसकी ओर खींचा, इन्वायरमेंट की ओर खींचा। इसी बीच पॉल्यूशन के अगेंस्ट, प्रदूषण के विरुद्ध और नेचुरल रिसोर्सेज की सुरक्षा के लिए, प्रोटेक्शन के लिए कई पर्यावरण आंदोलन, इन्वायरमेंट आंदोलन मूवमेंट्स चल रहे थे, जिसको 1970s की कई सारी घटनाओं ने बल दिया। फ्रेंड्स, 1970s में, 1970 के दशक में पर्यावरण से, से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण घटनाएं घटी थीं, जैसे कि mercury poisoning in Minamata, hydrogen bomb testing, Three Mile Island nuclear accident, ozone depletion, acid rain और ग्लोबल वार्मिंग। तो ये बहुत ही बड़े पर्यावरण से संबंधित घटनाएं हैं जो कि उस समय सामने आई 1970 के दशक में, जिससे विश्व में कई सारे पर्यावरण से संबंधित मूवमेंट्स देखने को मिले और यूएन जैसी संस्थाओं का ध्यान इनकी ओर आकर्षित हुआ। और ये जो पर्यावरण का जो ये विषय था, जो ये इन्वायरमेंट का जो इशू था, वो एक ग्लोबल इशू बन गया। तो कुछ इस तरह पर्यावरण का इशू एक ग्लोबल इशू बना। अब ये पूरे विश्व की एक चिंता बन गई।
अब इन्वायरमेंट चेंज में सबसे ज़्यादा चेंज हमें दिखाई देता है कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है। अब क्लाइमेट चेंज एक ऐसी समस्या है, लाइक पॉल्यूशन हो रहा है और ऐसे ही जो जलवायु परिवर्तन हो रहे हैं, तो इन इनके जैसी जो पर्यावरणीय समस्याएँ हैं, जो इन्वायरमेंट से संबंधित जो प्रॉब्लम्स हैं, वो किसी एक देश में, किसी एक देश की बाउंड्री तक सीमित नहीं है। लाइक अगर भारत में गंगा नदी जो है वो पूरी तरह गंदी हो जाती है तो उसका असर तो उसका असर बांग्लादेश पर भी पड़ता है। अगर भारत में पॉल्यूशन ज़्यादा होगा तो बगल वाली कंट्रीज़ पर भी उसका इफ़ेक्ट पड़ेगा। अगर बगल वाली कंट्रीज़ में ज़्यादा पॉल्यूशन होगा तो उसका भारत पर भी इफ़ेक्ट पड़ेगा। तो ये जो समस्याएँ हैं वो किसी भी देश की बाउंड्री में सीमित नहीं रहती हैं। तो इसलिए अगर कोई भी एक देश, तो ये ग्लोबल प्रॉब्लम्स हैं, तो अगर कोई भी एक देश अगर चाहे कि मैं इन प्रॉब्लम्स को सॉल्व कर दूँ तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। अमेरिका कितनी ही बड़ी पावर क्यों ना हो, बट वो अकेले इसको सॉल्व नहीं कर सकता। वो क्या कोई भी देश अकेले इस समस्या को सॉल्व नहीं कर सकता। इसके लिए मल्टीलैटरल एफर्ट्स की ज़रूरत है, बहुपक्षीय प्रयासों की ज़रूरत है। मतलब कई सारे देश आपस में इकट्ठे हों और सहयोग करें, जिसके बाद ही इन प्रॉब्लम्स को मतलब सॉल्व किया जा सकता है। और इसी कारण से सॉल्व करने के कारण ही 1968 में संयुक्त राष्ट्र संघ के आर्थिक और सामाजिक परिषद ने मानव पर्यावरण समस्याओं पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन का आयोजन किया था। मतलब यूएन की एक काउंसिल है, इकोनॉमिक एंड सोशल काउंसिल, जिसने ह्यूमन इन्वायरमेंट्स की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक कॉन्फ्रेंस 1968 में हेल्ड की थी। इसको जो डेवलप कंट्रीज़ हैं उसके द्वारा आयोजित किया गया था। इसके बाद 1972 में 1972 में स्टॉकहोम में पर्यावरण पर संयुक्त राष्ट्र का सम्मेलन आयोजित किया गया था, जो कि वैश्विक पर्यावरण के इतिहास में महत्वपूर्ण साबित हुआ था। मतलब इसकी इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है। आपने सुना होगा स्टॉकहोम सम्मेलन, तो स्टॉकहोम सम्मेलन की बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। वो इसलिए कि स्टॉकहोम सम्मेलन में, इस कॉन्फ्रेंस में ह्यूमन इन्वायरमेंट को एसेस करने के लिए, उसका आकलन आकलन करने के लिए, मैनेज करने के लिए, प्रबंध करने के लिए और जो पर्यावरण से संबंधित जो समस्याएँ हैं उसका पता लगाकर उसके संबंध में उपयुक्त उपाय करने के लिए एक एक्शन प्लान को भी अपनाया गया था। मतलब इसमें एक एक्शन प्लान अपनाया गया था जिसमें ये करना था कि जो भी प्रॉब्लम होगी उसको सॉल्व करने के लिए हम कुछ करेंगे। इसी के परिणाम स्वरूप 1972 में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम की स्थापना की गई थी और आज हम इसकी इम्पोर्टेंस को देख सकते हैं कि वर्ल्ड में इसकी इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा है। UNEP, United Nation Environment Programme, ये एक बहुत ही बड़ी एक संस्था है जो कि पर्यावरण से संबंधित समस्याओं को देखती है।
तो फ्रेंड्स, स्टॉकहोम सम्मेलन की अपनी एक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंस है और इम्पोर्टेंस इसलिए भी है कि इस सम्मेलन के बाद, इस कॉन्फ्रेंस के बाद जो विकसित और विकासशील देशों के बीच जो डिबेट थी, जो विवाद था, जो कॉन्फ्लिक्ट था, वो साफ-साफ हो गया। मतलब अब जब कॉन्फ्रेंस हुई तो कॉन्फ्रेंस में ये साफ दिखाई दिया कि विकासशील देश और विकसित देश जो डेवलप एंड डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनकी सोच मिल नहीं रही है। विकासशील देश नॉर्थ और साउथ की बात कर रहे हैं कि साउथ जो कंट्रीज़ हैं उनको कोई भी उनके ऊपर बाउंडेशन नहीं होनी चाहिए पर्यावरण को ठीक करने के लिए। तो जो वाद विवाद था वो साफ-साफ सामने आ गया था इस कॉन्फ्रेंस के बाद। अब देखिए फ्रेंड्स, अब जो ये इन्वायरमेंट का इशू है उसको सॉल्व करने के लिए कई सारे देशों ने एग्रीमेंट्स किए हैं, विश्व के देशों ने एग्रीमेंट्स किए हैं, बट ये एग्रीमेंट्स इतनी आसानी से नहीं हुए हैं। इनको लेकर कई विवाद है, कई सारे ऐसे मुद्दे हैं जिन पर डिबेट है। तो आइए अब हम कुछ जलवायु परिवर्तन से संबंधित कुछ मुद्दों को देख ले, लेते हैं जिनको लेकर बहुत ही ज़्यादा वाद विवाद है, डिबेट है। पहला मुद्दा है, पहला इशू है वैश्विक साझी संपदा, ग्लोबल कॉमन्स। इसका अभिप्राय एटमॉस्फेयर, ओशियन, स्पेस जैसे जो अर्थ के रिसोर्सेज हैं उनसे है। साझी संपदा का विचार ये है कि कोई भी देश एयर, वाटर और लैंड का अंधाधुंध प्रयोग नहीं करेगा। मतलब ये मानते हैं कि एटमॉस्फेयर, ओशियन, स्पेस, पानी, हवा, ज़मीन, ये ऐसे रिसोर्सेज हैं जो पूरी दुनिया के हैं, तो कोई भी देश इनका एक अंधाधुंध प्रयोग नहीं करेगा। लाइक अभी मैंने एग्जांपल दिया था कि अगर भारत गंगा रिवर का पूरा का पूरा पानी अगर यूज़ करने लगे तो बांग्लादेश को इससे खतरा हो सकता है। तो ये तो एक अर्थ का एक वैश्विक साझी संपदा मानी जाती है, ग्लोबल कॉमन्स माना जाता है, तो इसलिए ये डिबेट है, एक डिबेट का मुद्दा है। इसके अलावा लाइक जो एयर है, आप एयर को पॉल्यूटेड करते ही जा रहे हो। अब ये ग्लोबल कॉमन्स है, एक वैश्विक साझी संपदा है, तो आप एयर को पॉल्यूटेड करते ही जा रहे हो अपने फ़ायदे के लिए। तो इसमें ये डिबेट है कि अगर जो देश पॉल्यूशन करता है, जो भी देश पर्यावरण को नुकसान पहुंचाता है, ये उसी की जिम्मेदारी है कि वो उसको सही करने के लिए जो भी खर्च आता है वो करे। दूसरा डिबेट का जो मुद्दा है वो है डेवलपमेंट, विकास। विकसित देशों का मानना है कि विश्व में ग्रीन हाउस गैसों को रोकने के लिए सभी की बराबर जिम्मेदारी होनी चाहिए, सभी को बराबर कंट्रीब्यूशन करना चाहिए, पैसे वगैरह देने चाहिए और एक बराबर पार्टिसिपेशन करना चाहिए ग्रीन हाउस गैसों को रोकने के लिए या इन्वायरमेंट को सही करने के लिए। बट जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं उनका मानना है कि हिस्ट्री में हम देख सकते हैं कि किस तरह से जब औद्योगिक क्रांति वगैरह हुई थी तो किस तरह से इन डेवलप कंट्रीज़ ने पर्यावरण को, इन्वायरमेंट को नुकसान पहुंचाया था। तो जब उन्होंने ज़्यादा नुकसान पहुंचाया था तो उन्हीं की ज़्यादा जिम्मेदारी होनी चाहिए, वही इसको सही करें।
इसके अलावा जो डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं वो ये कहती हैं कि जो डेवलप कंट्रीज़ हैं, जो विकसित देश हैं, उन्होंने हिस्ट्री में तो अपना बहुत ही ज़्यादा विकास कर लिया, उन्होंने हिस्ट्री में इतना पॉल्यूशन किया, अपनी इंडस्ट्रीज़ वगैरह खोली, ग्रीन हाउस गैसों को एमर्ज किया, एमिशन किया, उन्होंने उत्सर्जन किया, तो ये सब करके उन्होंने अपना डेवलपमेंट तो कर लिया। बट जब हम अपना डेवलपमेंट करना चाहते हैं तो वो अब कई सारी हम पे ट्रीटीज़ वगैरह या हमारे से कई सारे एग्रीमेंट्स कराना चाहते हैं कि हम पर्यावरण को नुकसान ना पहुंचाएँ। तो ये भी एक मुद्दा था। इसके अलावा तीसरा इश्यू है जलवायु न्याय और समता, क्लाइमेट जस्टिस एंड इक्विटी। अब ये पहले वाले से ही जुड़ा हुआ है। विकासशील देशों का मानना है कि जलवायु परिवर्तन में विकासशील देशों का बहुत ही कम योगदान रहा है, मतलब उन्होंने बहुत ही कम इन्वायरमेंट को नुकसान पहुंचाया है, तो इसलिए इसे रोकने में उनकी समान जिम्मेदारी नहीं होनी चाहिए। मतलब हम एक समान जिम्मेदारी नहीं निभाना चाहते हैं। मतलब विकासशील देश कह रहे हैं कि पॉल्यूशन ज़्यादातर विकसित देशों ने किया है, तो ज़्यादातर उन्हीं की जिम्मेदारी है कि वो इसको कम करें और वो इसको सही करने के लिए अपनी लागत लगाएं, पैसा खर्च करें। इसमें सभी की एक जैसी जिम्मेदारी नहीं होनी चाहिए। इसके अलावा एक इशू है, एक मुद्दा है डिबेट का, शक्ति संबंध, पावर रिलेशन। जो कमज़ोर राज्य हैं उनको समझौता करना पड़ता है, तो ये है पावर रिलेशन। इसके अलावा एक डिबेट का जो मुद्दा है वो है जेंडर। ऐसा माना जाता है कि जो इंडिजीनियस पीपल्स हैं, जो मूल निवासी हैं, जब कभी भी अंतर्राष्ट्रीय कानून वगैरह बनते हैं, कन्वेंशन बनते हैं, तो इनके विचार को, मूल निवासियों के विचार को अनुपस्थित रखा जाता है, उनके विचार को नहीं लिया जाता है। इस, इन सब के अलावा जो जेंडर है उसके लेवल पर भी डिस्क्रिमिनेशन होता है, भेदभाव होता है, महिलाओं को कई सारे एग्रीमेंट्स में शामिल नहीं किया जाता है। तो फ्रेंड्स, अभी हमने बात कर ली इश्यूज़ की, बट इन सभी इश्यूज़ के बावजूद कई सारे अंतर्राष्ट्रीय समझौते हुए हैं, एग्रीमेंट्स हुए हैं, तो आइए अब हम उनकी बात कर लेते हैं। पहला एग्रीमेंट है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। अब 1985 में विश्व को, दुनिया को पता चला कि ओजोन में कमी आ रही है, जो ओजोन की लेयर है उसमें कमी आ रही है, उसका डिप्लेशन हो रहा है। तो उसकी रक्षा करने के लिए, उसे प्रोटेक्ट करने के लिए 1987 में मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किया गया। इसमें सी एफ सी से रिलेटेड कई सारी बातें की गई, उसको कंट्रोल करने के लिए कुछ किया गया। बट इसकी जो इम्पोर्टेंस है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल की वो ये है कि इस प्रोटोकॉल के बाद जो साइंटिफिक कम्युनिटी थी, जो वैज्ञानिक समुदाय था, अब वो इंस्पायर हुआ और भी आगे research करने में। अब जो वैज्ञानिक थे उन्होंने इन्वायरमेंट पर research कर, अपनी research जो थी वो बढ़ा दी। वो इस प्रोटोकॉल के बाद इंस्पायर हुए। उन्होंने देखा ना कि किस तरह से पूरी दुनिया के देश अब इन्वायरमेंट की तरफ ध्यान दे रहे हैं, तो वैज्ञानिकों को इससे एक प्रेरणा मिली।
और इसी के चलते अब वैज्ञानिक प्रयासों के ही चलते, साइंटिस्ट्स के एफर्ट्स के ही चलते, जो क्लाइमेट से रिलेटेड जो आंकड़े थे अब उसको इकट्ठा किया जाने लगा, रिपोर्ट्स तैयार की जाने लगी और जो जलवायु प्रणाली थी उस पर अब नज़र रखी जाने लगी, जो मतलब क्लाइमेट सिस्टम था उसको अब मॉनिटर किया जाने लगा। इसके बाद दूसरा है United Nation Convention to Combat Desertification. उन्नीस सौ चौरानवे में ये हुआ था। इसका मतलब बिल्कुल साफ है कि जो डेजर्टिफिकेशन हो रहा है, मरु मरुस्थलीकरण हो रहा है, उसको रोकने के लिए ये किया गया था। लाइक इसका एग्जांपल हम इंडिया से ले सकते हैं। इंडिया में जो थार मरुस्थल है उसका भी विकास होता दिखाई दे रहा था। ऐसा अभी भी दे रहा है कि जो इंडिया में डेजर्ट है वो बढ़ता ही जा रहा है, उपजाऊ भूमि कम होती जा रही है, डेजर्ट बढ़ रहा है। तो नॉर्मली पूरे विश्व में इसकी रोकथाम हो और उसकी ज़मीन जो है उसकी स्थिति में सुधार हो, इको जो इकोसिस्टम है उसकी स्थिति में सुधार हो, तो इसीलिए ये कन्वेंशन किया गया था। तीसरा है कन्वेंशन ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी, जैव विविधता पर कन्वेंशन। अब इसे थोड़ा ध्यान से समझिए। उन्नीस सौ बानवे में रियो डी जेनेरियो में ये सम्मेलन हुआ था, कॉन्फ्रेंस हुई थी यूएन की ही तरफ से। तो इसे हम पृथ्वी सम्मेलन और अर्थ सम्मेलन भी कहते हैं। अब इसी सम्मेलन में, इसी जो तीसरा वाला हम पढ़ रहे हैं, इसी सम्मेलन में दो चीज़ों को अपनाया गया। पहला है जैव विविधता पर कन्वेंशन, यानी कि बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी पर कन्वेंशन को अपनाया गया, जिसमें कहा गया जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं, जो प्राकृतिक संसाधन हैं, उसका संरक्षण किया जाएगा और इसे कानूनी मान्यता दी गई। अब लीगली ये मैंडेटरी हो गया कि अब देशों को प्राकृतिक संसाधनों का संरक्षण करना है, प्रोटेक्शन करना है। अब इसी में दूसरी चीज़ भी अपनाई गई। अब दूसरी चीज़ को हम चौथे में समझेंगे। अब चौथा जो एग्रीमेंट है वो है United Nation Framework Convention on Climate Change. ये जो चौथा कन्वेंशन है अभी हम पढ़ रहे हैं, इसे तीसरे कन्वेंशन में ही अपना लिया गया था। अब जो ये यूएनएफसीसी था उसने कई सारे देशों को फाइनेंस और टेक्नोलॉजिकल हेल्प दी, एक प्रोसीजर बताया, कुछ दिशा निर्देश दिए कि किस तरह से रिसोर्सेज को मतलब प्रोटेक्ट किया जा सकता है। इसके अलावा इसने कुछ इन्वायरमेंट चेंज से रिलेटेड कुछ शर्तें भी लागू की। इस कन्वेंशन में ऐतिहासिक उत्तरदायित्व के सिद्धांत को ध्यान में रखा गया। इसी कारण से इसके ढांचे में साझी जिम्मेदारी लेकिन अलग-अलग क्षमताओं के आधार पर अलग-अलग भूमिकाओं के सिद्धांत को शामिल किया गया। इस कन्वेंशन की सबसे अच्छी बात ये थी कि इसमें ये ध्यान रखा गया कि इतिहास में, हिस्ट्री में डेवलप्ड कंट्रीज़ ने ज़्यादा पॉल्यूशन किया है, ज़्यादा मतलब पर्यावरण को नुकसान पहुंचाया है, तो उनकी जिम्मेदारी ज़्यादा है। तो इस सिद्धांत को इसमें ध्यान में रखा गया।
इसके अलावा बर्लिन जनादेश ये भी एक समझौता था जिसमें विकसित देशों को ये दिशा निर्देश दिया गया था कि वो अपनी ग्रीन हाउस गैसों को कम करेंगे। इसके बाद सामने आता है क्योटो प्रोटोकॉल। अब जो बर्लिन जनादेश था वो मतलब सफल नहीं हुआ था, सक्सेस नहीं हुआ था, जिसके चलते 1977 में उन्नीस सौ सत्तानवे में क्योटो प्रोटोकॉल लाया गया था। इसकी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। इसमें विकसित देशों के लिए कानूनी रूप से लीगली ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कटौती करने की बात की गई। इसमें कहा गया कि जो विकसित देश हैं वो ग्रीन हाउस गैस की कटौती करेंगे, उसमें कमी लाएंगे। बट इसमें भी एक चीज़ ध्यान रखी गई कि साझी जिम्मेदारी है, मतलब सभी की जिम्मेदारी है कि वो सभी देश इसमें कमी करेंगे, बट सबकी अपनी अलग-अलग क्षमता है, एबिलिटी अलग-अलग है। कुछ गरीब देश हैं तो अपनी क्षमता के हिसाब से सब इसमें कंट्रीब्यूशन करेंगे। इसके बाद 2009 में कोपेनहेगन समझौता होता है। इस समझौते में कोई भी कानूनी बाध्यता नहीं होती है, मतलब कोई भी बाउंडेशन नहीं होती है लीगली। बट इसमें सबसे बड़ी बात ये होती है कि इसमें वॉलंटरी स्वैच्छिक प्रतिबद्धता के सिद्धांत को अपनाया जाता है विकसित देशों के द्वारा। इसमें ये कहा जाता है कि विकसित देश ये स्वीकार करते हैं कि अब वो अपनी इच्छा के अनुसार ग्रीन हाउस गैसों को कम करने की पूरी कोशिश करेंगे। इसमें विकासशील देशों के लिए कुछ भी नहीं कहा गया, बट हाँ विकसित देशों के लिए ये प्रावधान किए गए कि वो अपनी इच्छा के अनुसार ग्रीन हाउस गैसों को उत्सर्जित करने से रोकेंगे, मतलब उसमें कटौती करेंगे। इन सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है पेरिस समझौता। 2015 में ये समझौता हुआ था जिसमें जो गैसों का जो उत्सर्जन है उसमें कटौती के स्वैच्छिक विचार को दृढ़ता से निर्धारित किया गया था। ये एक ऐतिहासिक समझौता था क्योंकि अब पहले क्या होता था कि जो विकसित देश थे, जो डेवलप कंट्रीज़ थी, उन्होंने ये स्वीकार किया कि अब हम वॉलंटरी मतलब अपनी इच्छा के अनुसार हम ये मानते हैं कि हम गैसों को, जो ग्रीन हाउस गैस हैं, उसको कम करने की पूरी कोशिश करेंगे। बट विकासशील देशों के लिए ऐसा कुछ भी नहीं था, कोई भी ऐसा प्रावधान नहीं था कि उन्हें अपने गैसों को कम करना है, ऐसा कोई प्रावधान नहीं था। बट पेरिस समझौते में विकसित देशों के साथ ही साथ विकासशील देशों के लिए भी ये विचार लाया गया कि अब वो भी स्वैच्छिक रूप से वॉलंटरीली अपने आ, अपने आप ही ग्रीन हाउस गैसों को कम करने का पूरा प्रयास करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हमने जो भी समझौते देखे, जो भी मुद्दे देखे, ये आपके लिए इम्पॉर्टेंट हैं, तो प्लीज़ इनको अपने एग्ज़ाम में ज़रूर लिख कर आएँ।
इसके अलावा फ्रेंड्स, हम देख सकते हैं कि किस तरह इन्वायरमेंट का जो एक मुद्दा था 1960 के दशक से पहले ये इतना बड़ा कोई ग्लोबल इशू नहीं था, बट आज के टाइम पर ये एक बहुत ही बड़ा ग्लोबल इशू बन चुका है। हर क्लास में हम पर्यावरण के बारे में पढ़ाई करते ही करते हैं, तो हम समझ सकते हैं कि ये कितना इम्पोर्टेंट है। इसके अलावा सभी नेशनल गवर्नमेंट्स इसकी ओर बहुत ही ज़्यादा ध्यान दे रही हैं, तो ये बहुत ही बड़ा ग्लोबल इशू आज के टाइम पर बन चुका है। तो फ्रेंड्स, फिलहाल आज की इस वीडियो में इतना ही, और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। Thank you.